Welcome dear friends, here we are planning to give you a very important questions uh, from for coming board examination. तो ये आपके सामने एक कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट है, जो कि मैं हम लोग का जो टारगेट है कि हर बच्चा पास हो जाए, तो मिनिमम लर्निंग प्रोग्राम पर आधारित एक सीरीज़ जो कि हम टीचरों ने एक वर्कशॉप में बनाया था। तो ये हमारे नेशनल, हमारा ये national income and related aggregates. अब इसमें पहला क्वेश्चन हम लोगों ने जो गेस किया, मतलब एक कंसेंसस पर पहुंचा गया कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो explain the circular flow of income in a two sector economy. जैसा कि सर्वविदित है कि हम लोग को टू सेक्टर इकोनॉमी ही पढ़ना है, तो टू सेक्टर इकोनॉमी में जो सर्कुलर फ्लो इस बार प्री बोर्ड वन में भी क्वेश्चन आया था और लगभग हर एग्जाम में किसी न किसी रूप में क्वेश्चन, चाहे रियल फ्लो से हो, मनी फ्लो से हो, चाहे वो आ, इसी के आधार पर जो हाउस होल्ड सेक्टर का डेफिनेशन पूछ दें या प्रोड्यूसिंग सेक्टर का पूछ दें, इकोनॉमी के जो डिस्पोजिशन ऑफ इनकम पर क्वेश्चन पूछ दें, है ना, किसी भी तरीके से क्वेश्चन सर्कुलर फ्लो में ये पूछा सकता है। और इसका डेफिनेशन पूछ दें, डिफाइन कीजिए, इस पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इनकम का और ओरिजिन कहाँ होता है, कैसे होता है, ये इस पर क्वेश्चन। तो जब इस पूरे मॉडल को आप एक्सप्लेन करेंगे तो ये सारे क्वेश्चंस अपने आप हो जाते हैं। और यहीं से चूँकि निकल कर तीन मेथड्स का जो कॉन्सेप्ट है हमारा मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम में हम तीन मेथड करते हैं, तो उस तीन मेथड का जो कॉन्सेप्ट यहीं से उभर कर आता है। तो ज़रूरी है कि हम इसको बड़े ध्यान से पढ़ें। तो a simple economy assumes of only two sectors. जो सिंपल इकोनॉमी, चूँकि हम लोग को टू सेक्टर मॉडल ही पढ़ना है, फोर सेक्टर मॉडल नहीं पढ़ना है, तो C plus I plus G plus X minus M जो हम फोर सेक्टर मॉडल करते हैं, उसमें इकोनॉमी, क्लोज्ड इकोनॉमी और ओपन इकोनॉमी की हम अगर चर्चा कर लें थोड़ा सा, हम थोड़ा विषयांतर में बात कर रहे हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर भी आपके सामने है, आप इसको आप देख सकते हैं। तो क्लोज्ड इकोनॉमी, ओपन इकोनॉमी, तो क्लोज्ड इकोनॉमी में थ्री सेक्टर मॉडल तक आ सकता है, C plus I plus G तक आ सकता है, और ओपन इकोनॉमी जब होगा तो एक्स माइनस एम, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का भी उसको भी इंक्लूड करेंगे। तो simple economy assumes only of two sectors, तो हाउस होल्ड सेक्टर। अब यहाँ बच्चों को ये चाहिए कि हाउस होल्ड सेक्टर का एग्जाम्पल क्या है, हाउस होल्ड सेक्टर में किन किन चीज़ों को शामिल किया जाता है, ठीक है। इस तरीके से अगर हम इस एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन सोचें तो हम, हमारी तैयारी अच्छी हो सकती है। इसी तरह प्रोड्यूसिंग सेक्टर फर्म है, ठीक है, तो उसके बाद उसका डेफिनेशन क्या है, उसमें तो तमाम तरह से इसको हम देख सकते हैं। Circular flow of income can be better un understood with the help of, अब ये डायग्राम देखिए, ये ना रियल फ्लो, जो हमारा जो फिजिकल मूवमेंट होता है तो वो रियल फ्लो का आता है। जैसे मान लीजिए फैक्टर गुड्स एंड सर्विसेज और फैक्टर सर्विसेज, ठीक है। अब ये, अ, जो भी है ये रियल फ्लो है हमारा। उसी तरह कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, ये मॉनेटरी फ्लो है, फैक्टर पेमेंट मॉनेटरी फ्लो है। तो दोनों के अंदर वाले जो सर्किल हैं वो मॉनेटरी फ्लो को बताते हैं और बाहर वाले सर्किल में रियल फ्लो बताते हैं। तो ये इस तरीके से सर्कुलर फ्लो को, अ, लिखना होगा। There are two types of circular flow, real flow, money flow. दिया रियल फ्लो क्या है, refers to the flow of factor services from household to firms. अब and the corresponding flow of goods and services. यहाँ पर अंडरलाइन करने वाली बात है कि करस्पॉन्डिंग फ्लो मतलब जैसे ही factor service, um, uh, from household to firm जाता है उसी के तुरंत जो है करस्पॉन्डिंग फ्लो मतलब उसके तहत उसको पेमेंट मिलता है। Corresponding flow of goods and services from firms and household, ठीक है, तो आउटर सर्कल। तो जैसे ही फैक्टर सर्विसेज जाता है उसी तरह उसको सामान मिलता है। तो ये जो है इस तरीके से इसको वैल्यू पॉइंट्स को अंडरलाइन किया गया, जिसे ये हम यहाँ अंडरलाइन करके दिखाया गया है। उसी तरह आपको अंडरलाइन करना होगा। यही वैल्यू पॉइंट्स होते हैं। एक एग्जामिनर जो है जब पेपर चेक करता है तो ये वैल्यू पॉइंट्स को देखता है, वैल्यू पॉइंट्स को ही खोजता है, उसके आधार पर आपको नंबर मिलता है। आप कितना भी पेज लिख दें, अगर वैल्यू पॉइंट्स नहीं लिखा हुआ तो मार्क्स जीरो मिलेंगे, इसलिए वैल्यू पॉइंट्स को लिखना जरूरी होता है। Money flow, money flow refers to flow of factors payment from firms to households for their factor services. And factor services कौन कौन सी है यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा। हम्म, तो factor services land, labour, capital, entrepreneurship and corresponding flow of consumption expenditure from households to firm from purchase of goods and services produced by the firm inner circle. तो ये होगा सर्कुलर फ्लो। अब इस तरह क्वेश्चन एक है, will the following question है, will the following be included in the national Income of India give reasons, ये गिव रीजंस वाले क्वेश्चन आजकल आ रहे हैं, तो इसको यहाँ पर अब यहाँ प्रॉफिट, इसमें ये ध्यान रखना है कि अगर इस तरह के क्वेश्चन में आप रीजन नहीं देते हो तो मार्क्स जीरो मिलेंगे, तो रीजन देना बहुत ज़रूरी है। Profit earned by an Indian bank from its branches abroad, भारतीय बैंक है और इसकी ब्रांच जो है अमेरिका में है मान लीजिए, तो उसको जो प्रॉफिट मिलती है तो क्या वो नेशनल इनकम का पार्ट होगा भारत के? ठीक है, इसी तरह इस क्वेश्चन विचार करेंगे, salaries paid to non resident Indian working in Indian embassy in USA. एक एनआरआई है जो काम करता है इंडियन एम्बेसी में, लेकिन वो एम्बेसी कहाँ है? यूएसए में। यहाँ कई चीज़ों की कॉन्सेप्ट है। इंडियन एम्बेसी ये डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा भारत का, भारतीय एम्बेसी चाहे वो कहीं भी हो, यूएसए में हो, रसिया में कहीं भी हो, अगर वो इंडियन एम्बेसी है तो इंडियन एम्बेसी हमेशा किसका पार्ट होगा? इंडिया की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। तो वहाँ पर क्वेश्चन क्या कहता है कि salaries paid to non resident Indians, वहाँ पर कोई एनआरआई काम करता है इंडियन एम्बेसी में तो उसको जो सैलरी दी जाती है क्या वो नेशनल इनकम का हिस्सा होगा? ये क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है payment of interest on loan taken by an employee from the employer. ठीक है, payment of interest, interest payment की एक लोन लिया एक एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर से और उस लोन का इंटरेस्ट पे किया, तो क्या ये नेशनल इनकम का हिस्सा होगा? ये, ये तीन क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन जो था कि profit earn by Indian bank from profit earn by Indian bank from its branch abroad, ठीक है, मतलब हमने एग्जाम्पल यूएसए का लेने का प्रयास किया था, तो नेशनल इनकम में इसको शामिल किया जाएगा। National income, yes, national included in national income of India because, देखिए यहाँ because है ना, ये because it is a part of net factor income from abroad. तो यहाँ पर net factor income from abroad N F I A को अंडरलाइन किया गया है, ठीक है, तो ये वैल्यू पॉइंट से क्यों, तो ये क्यों को जो है अंडरलाइन करना जरूरी है, तो net factor income from abroad का हिस्सा होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है salaries paid to non resident Indian working in Indian embassy in USA, Indian embassy में है वो, सो इट इज, अब क्वेश्चन देखिए इसका आंसर दिया, it is reflected in the national income of India as negate as negative component because it is a part of the factor income to rest of the world. ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि सैलरीज पेड टू एनआरआई है, ठीक है, एनआरआई को दिया गया है और वो इंडियन एम्बेसी में काम करता है लेकिन वो यूएसए में काम करता है, ठीक है, तो एनआरआई है इसलिए क्योंकि वो डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट भी होगा क्योंकि वहाँ पर इंडियन एम्बेसी में किया गया है, ठीक है, तो भारत से एक एनआरआई, तो ये इसलिए चूँकि एनआरआई है इसलिए ये निगेटिव कंपोनेंट की तरह काम करेगा। It is reflected in the national income of India as a negative component because it is a part of a factor income to rest of the world, क्योंकि एनआरआई है वो इसलिए। चलिए तीसरा क्वेश्चन है हमारा पेमेंट, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, टेक्निकल क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Question number two, payment of interest on a loan taken by an employee from and from the employer. Payment of interest on a loan taken by an employee. एक एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर से लोन लिया और उसका इंटरेस्ट पे कर रहा है, तो ये इसको नेशनल इनकम शामिल करेंगे कि नहीं करेंगे, यही क्वेश्चन है। तो इसको नहीं शामिल करेंगे, not included as the loan is not taken from production purposes. अगर प्रोडक्शन पर्पसेस के लिए लिया जाता तो नेशनल इनकम का पार्ट होता, लेकिन प्रोडक्शन पर्पस के लिए नहीं लिया, लिया गया, इसलिए, इसलिए वो नेशनल इनकम का पार्ट नहीं होगा। तो इस तरीके से कहने का मतलब ये है कि आपको ये रीजन देने बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन अभी हमने डिस्कस किए, अभी आगे और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लेकिन ये ध्यान रखेंगे कि जब क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं तो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम का डेफिनेशन, टू सेक्टर मॉडल क्या है यहाँ पर हमने डिस्कस किया, हाउस होल्ड का एग्जाम्पल, हाउस होल्ड सेक्टर क्या है उसका डेफिनेशन, प्रोडक्शन, प्रोड्यूसिंग सेक्टर क्या है उसका डेफिनेशन, ठीक है। और ये सर्कल को ध्यान में रखना कि कंजम्पशन, एक्सपेंडिचर और फैक्टर पेमेंट दोनों monetary, circular flow of income monetary का पार्ट है, ठीक है। और आउटर वाले क्या है वो रियल इनकम का पार्ट है, तो इसका ध्यान देंगे हम, ठीक है। इसके बाद वैल्यू पॉइंट्स को अंडरलाइन करना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इसके बाद ये जो रीजन बेस्ड क्वेश्चन है इसका रीजन देना बहुत ज़रूरी है, तो रीजन देंगे तो भी ये सही माना जाएगा, ठीक है। Thank you.